93.5 Red FM पे New York Radio Festival 2015 का Best Innovation and Best Narration कैटेगरी में awarded शो एक कहानी हैसी भी सीजन 3 प्रवीन के साथ आज ओफिस में बहुत काम था रात को नए फ्लैट तक पहुँचने में काफी देर हो गई थी यश्को कल ही यहाँ शिफ्ट हुआ था वो राहुल ने भी यश्को कल यहाँ शिफ्ट करने में काफी मदद की थी रात को यही रुका था और सवेरे सवेरे दोनों साथ ही ओफिस गए थे पूरी बिल्डिंग बिल्कुल शान थी जिंगरों के अलावा कोई दूसरी आवाज नहीं थी बिल्डिंग के बाहर लगा गेट खोल कर यश्क ने ताला लगाया और लिफ्ट के ओड जाने को यश्क घूमा ही था जब देखा कि सिक्योरिटी गार्ड सामने मुस्कुराता हुआ खड़ा था और बीड़ी पीता हुआ बोला चलिए साब हम उपर तक चलते हैं आपके साथ छोड़ाते हैं आपको यश्क ने उसे ओपर से नीचे तक देखा ऐसे मुस्कराया जैसे वो इंसान नहीं कोई कीड़ा हो और जेब से बीस का नोट निकाल कर उसके हाथों में देकर बोला इसे रखो भाल तुमें इतनी रात को जाक कर ओपर तक बीस रुपें के लिए आओगे अब यश्क की बात सुनकर सेक्यूरिटी गार्ड ने यश्क को नीचे से उपर तक देखा और मुस्करा कर बीस का नोट अपने शर्ट की जेब में रखता हुआ बोला आप ही की भलाई के लिए बोल रहे हैं साब कोई बात नहीं जाहिए आराम से यश्क हलका सहसा और फिर लिफ्ट में चढ़ा और सिक्स्थ फ्लोर का बटन दबा दिया लिफ्ट भी धीमे धीमे अपनी रफतार से ऊपर तक गई यश्क लिफ्ट से उत्रा लिफ्ट का दरवाजा बंग करके जेब से चाबी निकालता हुआ अपने फ्लैट का दर्वाजा खोनने को पल्टा ही था जब उसने देखा कि सेवन्थ फ्लोर पे जाने वाली सीडियों पर एक थोड़ी उम्र दराज औरत बैठी थी कुछ काले बाल और कुछ चांदी के धागों जैसे चमकीले सफीद तकरीबन कुछ साथ से पैसट के बीच के उम्र रही होगी उनकी इतनी रात को यहां क्या कर रही है यही सोचकर यश ने पूछा अरे आप यहां क्यों बैठी हैं? किसके घर जाना आपको? वो औरत जैसे इंसान नहीं पत्थर थी पोरी बात को सुन के भी वैसे ही बैठी रही न हिली न कुछ बोली यश ने सोचा शायद उचा सुनती होगी इसलिए उसने दुबारा कहा आँटी जी यहां क्यों बैठी हैं? और कहां रहती हैं? वो पल्टी और यश के फ्लैट की और इशारा करके बोली मैं यहीं तुम्हारे साथ ही तो रहती हूँ यश कल ही आया था शायद गलत फ्लैट के सामने ख़ड़ा था उसने पलट कर दुबारा देखा बगल वाले फ्लैट का नंबर देखा और अपने फ्लैट का भी और फिर उस औरत की उंगली के इशारे को तुबारा देखा और इसने कहा कि आँटी जी यहां तो मैं रहता हूँ रेंट भी है मैंने अग्रिमेंट साइन किया है छेसो नौ मेरा है छेसो आठ आठ आपका होगा वो औरत कुछ नहीं बोली बस मुस्कुरा के नामे सर हिला के वैसे ही बैठे रही दर्वाजे को खोड़ते हुए यश भी पलटा और लौक खोला और अंदर जाकर उसने दर्वाजे को बंद कर लिया बैग वगेरा रखकर नहाद हो कर सोचा एक पार जहाका जाय की बाहर अभी भी वो औरत है या नहीं आवाज ना हो इसलिए दबे कदमों से यश दर्वाजे तक गया और आई होल से चाक कर देखा तो वो औरत ना सिर्फ वही की वही बैठी थी बलकि ऐसे दर्वाजे की ओर देख रही थी जैसे वो जानती थी कि यश आई होल से जाक रहा था एक अजीब बात यश ने अब जाकर देखी कि उसने अभी तक शायद एक भी बार पलके नहीं जपकाई थी यश आखे फाड़ फाड़ कर उसे देखी रहा था जब अचानक उस औरत ने मुस्कुराते हुए अपना हाथ उठाया और उंगली ऐसे दिखाई जैसे यश को पीछे देखने को कह रही हो यश को ऐसा महसूस हुआ जैसे नसों के अंदर से लहू नहीं साप रिंग रहे हो घबराहट में एक जटके से दो कदम पीछे हट के देखा तो अंदर के कमरे का दर्वाजा हलका सहिला यश धीमे धीमे अंदर कमरे की ओर गया और दर्वाजे को पूरा खोल कर देखा तो यश को सिर्फ नसों में ही नहीं पूरे बदन पर साप लोटते हुए महसूस हुए क्योंकि सामने पलंग पर वही औरत बैठी हुई थी यश का हाल ये नजारा अपने सामने देखकर बेहग बुरा था उसे ऐसा महसूस हो रहा था इस वक्त जैसे किसी ने उसे बर्फ की अल्मारी में बंद कर दिया हूँ नहीं दूल पा रहा था और नहीं गले से आवाज निकल रही थी एक औरत जो अभी अभी बाहर थी बंद अरवाजों बंद खिर्कियों के बावजूद एक ही पल में बिना हिले डुले अगर अभी अंदर थी तो इसका मतलब वो जुन्ना इंसान तो नहीं हो सकती थी यश ने पूरी हिम्मत जुटाई और बाहर की और भागा लिफ्ट का इतजार न करके सीडियों से ही नीचे भागा और सेक्योरिटी वाले के पास पहुँच कर उसे हापता हुआ बोलने की कोशिश कर ही रहा था जब हादेली में खैनी पीट कर उसे हातों में दबाता हुआ मुस्कुरा कर सेक्योरिटी गार्ड ने कहा वो तो ऐसे बोल रहा था जैसे घर में कोई भूत प्रेट नहीं बलकि बकरी का बच्चा घुज गया हो जिसे दोड के पकड़ा और बाहर निकाल लिया लिफ्ट में चड़कर दोनों सिक्स्ट फ्लोर पर पहुँचे और लिफ्ट का दर्वाजा बंद करके तमाकों थुक कर सेक्योरिटी गार्ड ने यश से कहा सुनिये हम जा रहे हैं अंदर आप यहीं बाहर रुकिये लाख हावाजें सुनाई दें चीख पुकार सुनाई दें हम चीखें चिलाएं चाहे जो हो जाए लेकिन जब तक हम यहां बाहर आके आपको अंदर आने को ना कहें तब तक यहां से हिलिएगा भी मत यश चुप चाप वहीं खाड़ा हो गया और वो सेक्योरिटी गार्ड दर्वाजे को जरा सा खोल कर अंदर चला गया उसके अंदर जाने के कुछ ही देर में हलका सा खुला हुआ दर्वाजा बंध हुआ और अंदर से एक आदमी और एक और एक औरत के चीखने की आवाजे आने लगए यश को याद था कि उसे वहीं खाड़े रहना है अंदर नहीं जाना है यश चुपचाब वहीं खड़ा रहा और कुछी देर में सारी आवाजे शांत हो गई यश जानता था सारी आवाजे जब बंध हो ही गई है तो अब कोई दिक्कत नहीं है रतन अभी बाहर आएगा और बताएगा कि क्या करना है लेकिन पाँच तस पंदरा फिर बीस मिनट हो गए लेकिन रतन नहीं आया यश ने बड़ी मुश्किल से हिम्मत इखटी की और धीमे से दर्वाजा खोला और कहा रतन रतन भाई रतन रतन यश की पुकारों के बावजूद रतन का कोई जवाब नहीं आया यश को परिशानी एक ही बात की थी कि किसी नुकसान का कोई इल्जाम यश पर ना आ जाए डरता हुआ घबराया सा यश अंदर पूरा फ्लैट उसने देखा लेकिन रतन कहीं दिखाई नहीं दिया ऐसा कैसे हो सकता था इतना बड़ा एक आदमी कहा गायब हो गया जमीन खा गया आसमान निगल गया या फिर वो बूढ़ी औरत यही सोचता हुआ यश अपने कमरे के अंदर खुसा और जाकर पलंग पर बैठा भर था जब सेक्यारिटी गार्ड रतन पलंग के नीचे से लड़कता हुआ जीखता हुआ अंदर से बाहर आया और वैसी ही जीखता हुआ कमने से बाहर और फिर फ्रैट से बाहर भाग गया यश की जिंदगी एक घंटे में इतनी ज्यादा बदल सकती थी ये यश तो क्या उसके फरिष्टों तक ने नहीं सोचा था भागते हुए रतन के पीछे दोड़ा वो रतन अरे रतन रुको अरे क्या हुआ रतन रतन अंधा धुन भागता हुआ सिधा सीड़ियों पर जैसे उरता हुआ नीचे को भाग रहा था विचारे गरीब आदमिक को कहा भसा दिया मैंने यही सोचता हुआ यश उसके पीछे उसे सभालने के लिए दोड़ा लेकिन यश जैसे ही सीड़ियों के एक जीने को पार करके दूसरे पे पहुँचा तो जहां उसे भागता हुआ रतन दिख रहा था वही अब वही बूढ़ी औरत थी यश एक पल को ठिटक के रुका तो देखा नहीं रतन ही था फिर उसके पीछे आवाज लगा कर दुबारा दोड़ा तो रतन नहीं बुढ़िया ही थी यश रुका नहीं दोड़ता रहा और आखरी सीड़ी पर पहुच कर वो बुढ़ी औरत रुक गई यश की आखों के सामने वोरत चीक कर गायब हो गई और सिर्फ वो सुनहरे फूलों वाली सफेद साडी जो उसने पहनी थी वहीं पड़ी रह गई यश बेहोश हो गया आखे जब खुली और जब उसे खोश आया तो वो अपने पलंग पर अपने ही कमरे में था सपना देखा था उसे शायद ऐसा लग रहा था लेकिन इतना सब कुछ था कि उसे ऐसा लग रह था जैसे ये सब कुछ उसके साथ रात को हुआ था खुद से ही ये पूचते हुए यश सीधा नीचे सेक्यारिटी गार्ड रतन के पास गया और उसे रात के बारे में पूचा, रतन ने जोर से हसते हुए कहा अरे साब हम कहां से रात को आएंगे, हम ड्यूटी पे थोड़े ही थे, बिल्डिंग में तो रात को किसी की भी ड्यूटी नहीं होती, तभी तो ताला लगाते हैं ना गेट पे, अगर ड्यूटी पे कोई होता तो ताला काहें लगाते यश को अभी भी यकीन नहीं था, कि क्या सच है और क्या जोट, वो जानता था कि अब पता लगाने का एक ही तरीका है यश ने रतन को नाश्टे का समान लाने के बहाने बाहर भेचा, और जाकर सेक्यारिटी रूम में सीसी टीवी की फुटेज देखी यश के होश उड़ गए, एक बार फिर बेहोशी सी चाने लगी खबराहट के मारे क्योंकि फुटेज में यश को साफ साफ दिखाई दिया, कि यश ऑफिस से देड़ से आया, उपर गया हवा में ही किसी से कुछ बात भेगी, फिर सीडियों पर अकेला ही दोड़ता हुआ दिखा और आखिर में आखिर में बेहोश होकर गिरा लेकिन घर कैसे पहुँचा, ये वीडियो फुटेज में नहीं दिखा यश ने सोचा कि अब ऐसी मुसीबत से वो लड़े भी तो कैसे इंटरनेट पर ढूंडा, घोस्ट बस्टर टीम यानि ऐसी दिक्कतों को सम्हालने वाली लोगों का पता चला उसने बात की तो रात को ओफिस से लोटने के बाद 11 बजे का वक्त तै हुआ वो टाइम पर ही आए और उन्होंने आकर अपने कैमरा, इंफ्रारेड लाइट्स, सोडियम वेपर बल्ब्स, टेपरेचर मोशन्स वगेरा लगाए और फिर फिर शुरू हुआ इंतजार उन्होंने यश से साफ साफ ही कहा कि पूरी बिल्डिंग में अजीब वाइब्रेशन्स है लेकिन कोई जरूरी नहीं कि ऐसी ताकत सामने आए ही हो सकता है कि इनके रहते वो जल्दी सामने ना आए लेकिन तब ही आवाज में रिकर्ड करने की मशीन अपने आप चलने लगी लगातार एक के बाद एक तस्वीरे खिचने लगी नाइट्स अपने आप चलने बुझने लगी और वोल्टेज अब डाउन होने लगा एक बल को ऐसा लगा जैसे पस अब ही सारी बल्ग्स फट जाएंगे और पता नहीं क्या तो होगा लेकिन ठीक उसी वक्त सब कुछ एक छटके में ही शान्त हो गया आडियो रिकॉर्डर की रिकॉर्डिंग प्ले की तो एक आवाज उन्हें साफ साफ सनाई दी तीन बजने से पहले यहाँ से निकल जाओ वरना यहाँ कोई भी जिन्दा नहीं बचेगा वो सब को मार देगा यह सुनकर यश की तो जान गले में ही सूग गई लेकिन घोस्ट बस्टिस की टीम को पता था कि ऐसे हालात में क्या करना है उन्होंने यश कुछ समझा कर कहा कि वो परिशान बिल्कुल नहूँ उन्होंने ऐसे कई कीसे सॉल्फ किये हैं वो सब कुछ समभा लेंगे शायद उनकी ये बात उनका अपने उपर ये घमंड किसी को बुरा लग गया क्योंकि उनकी बात खत्म होते ही तुरंत एक बार फिर से लगा जैसे सब कुछ भट जाएगा सब कुछ जैसे चीक चीक कर उन सबसे वहां से चले जाने और खुद को बचाने की भीख मांगे यश बार बार कहता रहा लेकिन घोस वस्टस की टीम मानने को तयार ही नहीं थी कभी अचानक अचानक एक साथ ही उन सब का ध्यान कैमरास की ओर गया हर चमकते फ्लैश के साथ अंधेरे में उन्हें वहीं और दिखती तो कभी वहां अब सभी को खबराहट हूँ और निकलने को पल्टे ही थे जब एक आवाज कुझी उस औरत की तुम लोगों ने कईयों की मदद की होगी लेकिन यहां तुम्हारी एक नहीं चलने वाली उस औरत ने बताया कि हर जगह जैसे किसी अधुरे काम या अधुरी चाहत वाली आत्माई ही उन्होंने आज तक देखी थी लेकिन इस पूरी बिल्डिंग में रहने वाले जितने भी लोग दिखाई दिये थे उन में से कोई जिन्दा नहीं था और उन सब को मारने वाला कोई और नहीं रतन था उस औरत को यानी उशा मलहोतरा को जो एक बूढ़ी विधवा थी उनके गहनों को लूटने के लालच में रतन ने मार कर उसी फ्लैट में सड़ने को छोड़ दिया था बेटा अमेरिका से उन्हें लेने आने आने वाला था तो सब कुछ बेच कर पैसे जो अलमारी में थे वो और कहने वगेरा सब लेकर रतन भागा नहीं था वहां से सब छुपा के ऐसे रह रहा था जैसे कुछ हुआ ही नहीं हो उसके दो दिन के बाद ही नतन पागलों की तरह दोड़ता हुआ बिल्डिंग से बाहर भागा जैसे कोई उसके पीछे था उसके बाद एक के बाद एक पूरी बिल्डिंग में कोई नहीं बचा नतन ने मर के भी अपना बदला ले लिया ये सारी बातें बताने के बाद उस औरत ने एक बात और कहीं तीन बजने के पहले यहां से निकल जाओ वरना इतनी लोगों की नफरत इतनों के दर्थ और गुस्थे का शिकार हो जाओगे कोई नहीं कुछ नहीं बचा पाएगा तुम सब को नजर घड़ी की ओर गई तो देखा दो बच कर अंठावन मिनट हुए थे यश के साथ बाकी सब ने भी दौर लगाई वहां से नीचे पहुँच कर में गेट के ताले को खोलने की कोशिश कर ही रहे थे जब खैनी पीस कर होटों में दबाते हुए लतन की आवाज उन्हें सुनाई दी कहा चले सब लोग तीन बच गए साथ चलिए उपर छोड़ दूँ कहते हैं कि मौत और जिंदगी को खरीदा या बेचा नहीं चाता लेकिन फिर भी मौत जब भी आती है न तो इस बिल्डिंग को ठोनना नहीं पड़ता मौत अपने आप किराय पर इस बिल्डिंग में आपको एक फ्लैट दलवा ही देती है मैं हूँ प्रवीद और ये थी आज की एक कहानी ऐसी भी 93.5 Red FM पे New York Radio Festival 2015 का Best Innovation and Best Narration Category में Awarded Show एक कहानी सीजन 3 Praveen के साथ